हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम ऐसा फार्मूला बताएंगे जिससे आप एक बार लगाते ही बिल्कुल गोरे हो जाएंगे, एकदम चिकने गोरे दिखेंगे, इतने ज़्यादा सुंदर हो जाएंगे ना कि आपकी लोग भी तारीफ़ करते हुए नहीं रुकेंगे। एक बार तो आप खुद भी शीशे में देखेंगे तो आपको चेहरा ही अलग दिखने लग जाएगा। तो दोस्तों video पूरा एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए। तो दोस्तों ये आपको बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है आपकी स्किन के लिए, आपकी सुंदरता के लिए, आपके निखार के लिए और आपके ग्लो के लिए। आपको पार्लर जाने की, महंगी महंगी क्रीमें लगाने की बिल्कुल भी नहीं ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम सबसे पहले लेंगे नींबू। नींबू में दोस्तों ऐसा एसिड पाया जाता है जिससे हमारी स्किन इतनी गोरी, इतनी साफ हो जाती है। जो हमारी बरसों से जमी हुई मैल है ना, अगर मेरे जो फार्मूले से आप लगाएंगे तो एक बार लगाने से ही पूरी गंदगी शरीर की स्किन की निकल जाएगी। आपके स्किन पे कैसा भी दाग धब्बे हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं इससे, क्योंकि दोस्तों नींबू में एक ऐसा विटामिन सी भरपूर मात्रा से पाया जाता है जो कि आप स्किन के ल-, स्किन पे लगाने के बाद में जो आपकी स्किन पे जो जमी हुई गंदगी होती है, मैल होता है, कालापन होता है, दाग धब्बे होते हैं, वो जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक आधा नींबू कटा हुआ उसका जो रस है वो मैंने निकाल लिया है। तो दोस्तों ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है। तो आपकी स्किन को अगर सूट करता है ये चीज़ तो आपकी स्किन पे निखार आने पे, गोरा करने पे कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पे मैंने लिया है aloe vera gel. Aloe vera gel का आपको सभी को पता है, मैंने ताज़ा लिया है एलोवेरा, क्योंकि दोस्तों आप वैसा वाला एलोवेरा भी ले सकते हैं, बट वो पता नहीं किस किस चीज़ों से मिलावट का आता है। तो मैंने ये घर में ही लगा हुआ जो ताज़ा होता है वो वाला एलोवेरा लिया है। तो हमें करना क्या है, जो एलोवेरा का जो गूदा होता है वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है, देख सकते हैं। तो दोनों चीज़ें ही हमारी स्किन के लिए, स्किन पे ग्लो लाने के लिए, स्किन पे चमक लाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं। और दोस्तों इन चीज़ों से ये नहीं है कि आप दो दिन में ही आपका ग्लो आ जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। दो दिन तक ही आपका ग्लो रहेगा, आपका जो ग्लो है चेहरे का जो कंटिन्यू बना रहेगा। ये नहीं है कि आपको एक बार लगाने से आपका ग्लो दो दिन रहेगा, बाद में हट जाता है, ऐसा नहीं, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं दोस्तों। तो नेचुरल चीज़ों से आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो रहता है। तो और इसमें हम तीसरी चीज़ डालने वाले हैं नारियल का तेल। दोस्तों नारियल का तेल से आप जैसे रात में अगर इन चीज़ों को लगाकर सोते हैं तो आपकी स्किन ग्लो करती है। आपकी स्किन के ऊपर जो छाइयाँ होती हैं, छाइयाँ दाग धब्बे होते हैं, तो छाइयों के लिए तो जो नारियल का तेल मैंने डाला है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है।
तो दोस्तों ये चीज़ें ऐसी नेचुरल चीज़ है जिससे आपकी स्किन बिल्कुल चमकेगी, वाइटनेस भी आएगा और आपकी जो स्किन है ग्लो करेगी। तो यह आपके बालों के लिए बहुत, जो आप सॉरी आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ मानी गई है। तो दोस्तों इसको आप स्किन पे लगाएंगे, सब सिर्फ लगाने के 10 मिनट बाद में आपको इसको धो लेना है। आपको जब नहाने जाएं तब भी इसकी हाथ पैरों पर चेहरे पे मालिश कर सकते हैं, क्योंकि इससे मसाज से भी आपकी स्किन टाइट होती है। आप इस चीज़ की मसाज करेंगे तब भी आपकी स्किन टाइट हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं एलोवेरा जेल को आपको अच्छी तरीके से इसमें मिक्स करते रहना है, क्योंकि मिक्स करने से जितना आप मिक्स करेंगे ना उतना ही ये सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, जैसे क्रीम की जैसे मिक्स होंगी। क्योंकि मैंने इसमें तेल भी डाला है, नींबू भी डाला है, एलोवेरा भी डाला है, तो ये अच्छी तरीके से मिक्स होनी चाहिए, क्योंकि जब एक जीव हो जाएंगी ना तब ये क्रीम बन जाती है इनकी। तो आपको इसको फेंटने में 3 मिनट 4 मिनट का वक्त लग जाता है, तो लगने दीजिए, क्योंकि इसको अच्छी तरीके से एक मिक्स करना है इसको, और उसके बाद में आपको इसको लगाना है। तो दोस्तों ये आपके चेहरे के लिए, अगर आपको जैसे नींबू नहीं सूट करता है स्किन के लिए तो आप नींबू को स्किप कर सकते हैं या इसके बदले आप इसमें और कोई चीज़ डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके जो स्किन के लिए आपको महंगी क्रीम है जो आप फेशियल करवाते हैं ग्लो के लिए है, तो आपको नहीं करना वाना पड़ेगा। आपको मैं लगा के भी दिखाती हूँ कि एक बार के लगाने से इसमें कितनी ज़्यादा अच्छी चमक आ जाती है। तो इस तरीके से आपको लगाना है, तो इस तरीके से आपको लगाना है और इस तरीके से मसाज करनी है। तो एक तो ये चीज़ हो गई जो मैंने इसको बताई है, इस तरीके से लगाना है। तो दोस्तों एक और चीज़ इसमें ऐसी डालने, डालने वाले हैं जिससे आपको तुरंत ग्लो मिलेगा, तुरंत आपकी स्किन साफ हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने एक चीज़ और ली है, इसमें हम डालेंगे टमाटर। टमाटर दोस्तों ऐसी चीज़ है जिससे आपको फटाफट से ग्लो मिलता है, क्योंकि दोस्तों टमाटर की जो रस होता है ना हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि ये शरीर के लिए भी फ़ायदेमंद होता है, स्किन के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। तो ये बहुत ही अच्छा काम करेगा आपकी स्किन के लिए। जो इससे दोस्तों आपको एक बार लगाने से ही इतनी ज़्यादा चमक दिखेगी ना, इतना ज़्यादा ग्लो मारेगा आपका चेहरा, आपकी स्किन की मैं आपको बता नहीं सकती। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने हाथ पे लगाया, देख सकते हैं जो हाथ की बरसों की गंदगी है ना वो एक साथ में ही ख़त्म हो जाएगी आपकी। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको मसाज करनी है। अगर आपको नींबू नहीं सूट करता है तो इसमें आप टमाटर डाल सकते हैं। टमाटर एक ऐसी नेचुरल चीज़ है जिससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, क्योंकि दोस्तों ये किसी किसी की जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा नाजुक होती है, तो इसलिए अगर टमाटर नहीं सूट करता है तो आप इसमें जैसे नींबू नहीं सूट करता है तो टमाटर का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे हाथ बिल्कुल एकदम साफ हो चुके हैं, जो गंदगी थी स्किन की वो पूरी तरीके से निकल चुकी है। तो दोस्तों इसको ज़रूर आप अपनाएं, ज़रूर लगाएं। और दोस्तों video अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो।